एलो फ्रेंड्स घेवर जो हर किसी को बहुत पसंद आता है और सावन और राखी हो और घेवर ना बने ऐसा तो होई नहीं सकता है तो फ्रेंड्स मैं मोनिका आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल माही खाना खजाना में वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो पर लाइक शे सावन और ना खान यह जोता है और खाने में वीडियो उपकर अश्धान में सावं और यह जरूरी माना जाता है इसमें कि रेसेपी मेरे आपके साथ शेयर करती हूँ बनाते हैं में पर आधाते हैं बहुत पड़कि तरीके से जिलीवर करटे玩ि यह सुरु करते में अपनी त आज हम गेवर के बैटर को फेटेंगे नहीं और नहीं किसी मुस्किल तरीके से बनाएंगे बहुत ही आसान सी रेसिपी आज मैं गेवर के आपके साथ शेयर करूंगे तो फ्रेंड्स उसके लिए मिक्सी हर किसी के घर में होती है आज हम गेवर का बैटर मिक्सी से बनाएंगे उसके लिए सबसे पहले हम मिक्सि के बॉल में चार चमच घी डालेंगे घी आप कोई भी ले सकते हैं, बनस पदी ले सकते हैं, देशी घी ले सकते हैं जिसमें आपका बनाने का मthy अप उस घी को एड से Archive द spokes देजेश यह दीजेए यहा सकते हैं अब हम इसमें चार से पांच आइस क्यूब को एड़ करेंगे और इसे मिक्सी में बंद करके अच्छे से चला लेंगे फ्रेंट्स ये देखिए हमारा घी कितना सॉफ्ट था और ये कितना हार्ड हो गया है अब हमें क्या करना है इसमें थोड़ा थोड़ा मैदा डालना है मैंने यहां पर एक कप मैदा लिये क्वांटिटी के आपसे मुझे नहीं पता है कितनी है लेकिन एक कप लिया है इसमें थोड़ा थोड़ा मैदा डालते जाएंगे और थोड़ा थोड़ा थंड़ा पानी डाल और बापस से इसको मिक्सी में घुमा लोंगी, जैसे जैसे हमारा बैटत थीक हो जाए हमें तुरांथी ठंडा पानी एड़ करना है, थोड़ा-थोड़ा मेदा डालते जाएंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे, और बापस से इसको बंद करके मिक्सी को चला यह देखिए गोल बन गया है अब इसमें हम बापस से दो चमच मैदा एड़ करेंगे और थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे इसी प्रकार से हम सारे गोल बना लेंगे और फर्ण्स हलवाईउ वाली एक ट्रिक जो हलवाई अपने गेवर में हमेशा यूज करते हैं वो पूरे एक कप मैदा में एक चमच बेसन वो जरूर ऐड़ करते हैं तो हम इसमें एक चमच बेसन एड़ करेंगे, इस से जादा बेसन हमें नहीं एड़ करना है, इसमें वापस से ठंडा पानी डालेंगे और इसको फिर से मिक्सी में चला देंगे, ये देखिया हमने वापस से मिक्स कर दिया है, अब जितनी मैदा बची है उसको हम इसमें दिया है और आधा ग्लास पानी हम इसमें और एड़ करेंगे बैटर अगर ज्यादा थिक होगा तो हम उसमें बाद में भी पानी एड़ कर सकते हैं इस बात का आप ध्यान रखिए इसको वापस से एक बढ़ चला देंगे फ्रेंड्स ये देखिए हमारा बैटर अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसमें हलवाईों की दूसरी ट्रिक का यूज़ करेंगे हलवाई अपने गेवर में एक नीम्बू करस जरूर यूज़ करते हैं वो अपनी क्वांटिटी के अनुसार करते हैं कि कितने उसमें मैंने यहाँ पर एक कप मैदा लिया है तो एक चमच बेसन एड़ किया और एक ही नीम्बू करस में इसमें एड़ कर रही हूँ उसके बाद हम इसको एक बार वापस से चला देंगे यह देखिए हमारा बैटर अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसको साइड में रखते हैं और एक बॉल में थोड़े साइस क्यूब डालके उसमें पानी डालते हैं और उसके अंदर एक काच का बॉल लगते हैं गेवर बनाने के लिए जब भी आप बैटर को रखें तो उस consistency में होना चाहिए देखिए गेवर के बैटर की consistency बिल्कुल flowing में होनी चाहिए जैसे हमारा running butter आता है उस ट्राइप से होनी चाहिए तो फ्रेंड्स अब हम चलता अपनी गैस की तराफ और अपनी गेवर को बनाना शुरू करते हैं एक बात का ध्यान रखे जब भी आप इस बात का ध्यान रखें और कड़ाई में भी आप गेवर आसानी से बना सकते हैं कि सब्सक्राइब करके दोदाte लेकिन मूड लेने की हमें आवशक्यता नहीं है क्योंकि हमारे घर में आसानी से गेवर बन जाता है टो मैंने खणोन दूद चाहीं बनातेस इसमे मैंने आदे से नीचे ओइल भर दिया आप। Claire Vasude इस बातका भाइल परीज़ी ले सकते हैं अब छेकर अब धीरे दीरे बैटर लेता है और इस ऒब में डालते हैं जहेश्रीया आज आज देखिए गेवार बीच में जगह छोड़ चुका है और साइड़ों में अच्छे से पैल चुका है इसे प्रकार से हम दूसरे चम्चे को भी इसमें जहां जगह हुई है उसी में बैटर को डालेंगे ताकि यह वापस से चार त्रफ फैल जाएं प्रेंट्स ये लिए कि हमारा गेवर आसानी से बन गया जाली इतनी अच्छी पड़ी है जैसे मार्केट के गेवर में पड़ती है तो फ्रेंट्स इसी प्रकार से हम अपना दूसरा गेवर भी बना लेंगे फ्रेंट्स गेवर तो हमारे बनके त्यार है अब हम करते हैं उनकी रबडी की त्यारी रबडी बनाना बहुत ही एजी होता है दूर्सको अच्छे से उबा लिए उसमें चीनी डालिए हरी एलाइची डालिए और रबडी त्यार इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर हाफ लेटर दूद लिया है इसको हम जब तक पकाएंगे जब तक ये दूद आधा नहीं रह जाता क्योंकि हमें गेवर के लिए रबडी थोड़ी थिक चाहिए फ्रेंड्स ये देखे हमारे दूद में अच्छे से उबाल आने लगा है अब हम इसको जब तक पकाएंगे जब तक हमारा दूद आधा नहीं रह जाता और अच्छे से कढ़ नहीं जाता और इसकी अच्छी सी रबडित बना के तयार कर लेंगे ये देखे धिरे-धिरे हमारा दूद करता जा रहा है और इसमें एक मलाईसी जमने लगी है इसको हम थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे थाकि हमारा दूद और भी काड़ा हो जाए और हमारी जो रबड़ी है वो थिक बने इसे हम 5-10 मिनिट के लिए और पकाएंगे फ्रेंट्स ये देखिए हमारी रबडी धीरे धीरे थिक होने लगे इस टाइम पर हम इसमें बनवाई फोर्थ कप चीनी एड़ करेंगे क्योंकि हमें शुगर स्टरब भी गेवर में डगाना है इसलिए हम चीनी की मातरा को रबडी में कम ही रखेंगे और इसको अच्छे से मिलाएंगे और इसमें हम थोड़ी सी हरी इलाइची को भी क्रश करके एड़ कर देंगे ताकि हरी इलाइची एक अच्छा सा फ्लेवर दे और इसको वापस से पकाएंगे और थूड़ा सथीक और कर लेंगे प्रेंट्स यह देखे हमारी रवडी में अच्छे से बॉइल आ रहा है और हमारी रवडी बहुत ज्यादा ठीक हो गई तो फ्रेंट्स यह लीजे हमारी रवडी अच्छे से बन के तयार है अब हम गेस की फ्लेम को बंद करते हैं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं यह देखिए हमारा गेवर विल्कुल तयार है अब हम इसकी गार्निशिंग करते हैं गार्निशिंग करने के लिए हम इसके लिए चासनी बनाते हैं जैसे हमने जलेबी के लिए चासनी बनाई थी सेम ऐसी चासनी हमें इसके लिए बनानी है अब हम थोड़ी सी चासनी इसके चाहिए यह बात का ध्यान रखिए चासनी डालने के बाद हमने जो रबली बना के रखी थी अब हम अपने घेवर के उपर इसको एड़ कर देंगे अब हम इसके उपर थोड़ा सा पिस्ता एड़ कर देंगे और हमारे पास रोज पिटल्स होती है न वो भी इसके उपर एड़ कर देंगे तो फ्रेंट्स ये लिजे हमारा घेवर बन के बिल्कुल तयार है आप इसे सावन के महीने में आनंद लेके खाईए तो फ्रेंट्स ये रेसिपी जरूर ट्राइ केजिए आपको बहुत पसंद आएगी खाने में तो इतना लाजवाब लगता है कि कुछ कहने नहीं है आप इसको खाएंगे तो और सारे मिठाईयों को बाई बाई बोल देंगे तो फ्रेंट्स कल फिर मिलते हैं एक नहीं रेसिपी के साथ थैंक यू बाई बाई